अस्तलाम अलेकुम स्टूजेंट्स टूड़े और टॉपिक इन सुशल स्टूडी सब्जेक्ट ऑफ क्लास वन इस इन दे स्काई प्रीवेस लेक्चर में हमने इन दे स्काई के बारे में फड़ा था के डे टाइम जो है स्काई पर क्या क्या चीज़े होती है और नाइट टाइम जो है वो क्या चीज़े होती है तो चले प्रीवेस लेक्चर का तोड़ा सा रिव्यू करते हैं at night the sky is dark रात को जो है आसमान बिलकुल ब्लैक हो जाता है अंदेरा चा जाता है ठीके पिर हमें stars और moon नजर आते हैं ये stars जो आपको नजर आते हैं ये बहुत ज्यादा दूर होते हैं अगर आप उपर space में भी चले जाते हैं तो वहां से भी ये इतने चोटे ही नजर आते हैं sometimes you can see the moon और कभी कबार हमें moon भी नजर आता है ठीके, day time में क्या होता है कि day time में sun जो है वो shining करता है छमकता है, bright होता है clouds होते हैं, ठीके और sky का color जो है वो blue होता है ठीके, और birds जो है वो flying करते हैं aeroplains भी उड़ते हैं आप लोग kites उड़ाते हैं तो sky जो है colorful kite से बरा हुआ होता है ठीके, ओके, ये stars जो है ये day time भी आसमान पे ही मौजूद होते हैं लेकिन सूरज की रोशनी इतनी तेज होती है कि हमें ये नजर नहीं आते हैं, ठीके पर जब रात को सूरज नहीं होता उसकी रोशनी नहीं होती तो ये stars पिर हमें नजर आते हैं और ये जो moon आपको नजर आता है इसकी भी अपनी रोशनी नहीं होती बलकि ये सूरज से रोशनी जो है day time एब्सॉफ करता है अपने अंदर जजब करता है और पिर night time जो है ये पिर अपनी रोशनी हमें देता है in the day time you can see the sky it looks blue दिन के वक्त आप आसमान को देखे तो इसका color blue नजर आता है you can see white clouds floating by आप बादलों को भी तेरती हुए देखेंगे moment करती हुए हरकत करती हुए आपको नजर आते है the sun shines brightly during the day सूरच जो है वो दिन के दौरान बहुत ज़्यादा रोशन होता है चमकदार होता है it gives light ये हमें रोशनी देता है and warm to our planet earth और ये हमारी सियारी जमीन को गरम रखता है हरारत देता है ठीके now move toward our next new paragraph sometimes the sky is cloudy कभी कबार आस्मान जो है ये बादलों से बर जाता है ठीके sun भी चुप जाता है सूरच भी चुप जाता है और सारा आस्मान बादलों से बर जाता है तो फिर क्या होता है बारिश भी हो सकती है ठीके बारिश नहीं भी होती और आस्मान जो है बादलों से बरा हुआ होता है कभी कबार ये कलाउड जो है वाइट होते हैं और कभी बहुत ज़्यादा ब्लैक भी हो जाते हैं तो पिर बहुत ज़्यादा हैवी रेन होती है Never look directly at the sun कभी भी सूरज को एक सिम्त में मत देखिए Never कभी भी कभी नहीं लोग देखना directly एक ही सिम्त में at the sun सूरज को कभी directly एक ही सिम्त में मत देखिए It will hurt your eyes ये आपके आँखों को जखमी कर देगा जखमी से मुराद ये है कि ये आपके eyesight को weak कर देगा सूरज की रोशनी इतने तेज होती है कि हमें directly सूरज को नहीं देखना चाहिए क्योंकि ये हमारे आँखों को जखमी कर देगा means कि ये हमारे आँखों की eyesight को नजर को कमजोर बना देगा ठीक है इसलिए हम जब बाहर जाते हैं तो sun glasses must पहनते हैं birds can fly high up in the sky परिंदे जो है उपर आसमान में उन्चाई पर उड़ सकते हैं ठीक है बहुत ज़्याद उन्चाई पर जा सकते हैं उड़ते हैं aeroplanes fly even higher जबके aeroplanes हवाई जहाज जो होते हैं वो birds से भी ज्यादा उपर उन्चाई में उड़ते हैं ठीक है read it again sometimes the sky is cloudy cloudy never आर पर ज़्यादा stress मत करें never never look directly at the sun it will hurt your eyes it will hurt your eyes birds can fly high up in the sky birds can fly high up in the sky aeroplanes fly even higher aeroplanes fly even higher high, higher, highest high उन्चा, higher उन्से भी उन्चा और हाई ये सबसे उन्चा ठीक है तो birds जो है वो high आप उन्चाई में जाके उड़ते हैं और aeroplane जो है उन्से भी higher मतलब उन्से भी उन्चाई में जाके aeroplane जो है वो उड़ते हैं okay here is an important point I want to discuss with you people यहाँ पे बहुत ज्यादा important point है जो मैं आपसे discuss करना चाहती हूँ hot air balloons okay हावाई जहाज के इजाद से पहले बनने से पहले जो थे वो hot air balloons होते थी ठीक है यहाँ पे आपको दिखाए भी थी है यह balloons बड़े बड़े balloons होते थे यहाँ पे oxygen के लिए आग लगाई जाती थी जिसके वज़ा से यह balloons उपर उड़ता था और नीचे बास्केट सा होता है इसके अंदर लोग बैठते थी ठीक है तो hot air balloons की बात हो रही है hot air balloons were invented in France in 1783 hot air balloons खुबारे जो है यह France में 1783 में इजाद हुए थी the first passengers जो सबसे पहले मुसाफिर इसमें बैठे थे जिन्होंने सफर किया था to travel in a hot air balloon जिसने वो मुसाफिर जिन्होंने first time सबसे पहले इस hot air balloon में सफर किया था वो कौन थे वो थे sheep bear duck बता and roaster और मुरगा ठीक है ये तीनों जो थे जब first time इसको बना दिया तो इसमें इन तीनों animals को बिटा के traveling करवाई थी कि ये किस हद तक काम्याब होगा ठीक है तो जो first passenger थे वो कौन थे उसमें sheep duck and rooster right okay now let's move toward the question answer describe what can you see in the sky during the day ठीक है daytime जो है आपको sky पे क्या क्या नजर आता है so we can see birds aeroplanes clouds kites up in the sky at daytime we can see birds clouds aeroplanes kite and sun at daytime in the sky at daytime we can see birds clouds clouds aeroplanes kite and sun in the sky at daytime we can see birds clouds aeroplanes kite and sun in the sky at daytime question number two describe what can you see in the sky at night night time जो है आप लोग क्या देख सकते हैं we can see stars moon bats जो चमकादर होते ठीक है चमकादर in the sky in the sky at night time we can see stars moon and bats in the sky at night time we can see stars moon and bats in the sky at night time okay or national flag has something you can see at night on it what is it हमारे जो पाकिस्तानी जंडे पे कुछ ऐसी चीजे हैं जो हम रात को देख सकते हैं ठीक है वो कौन सी चीजे हैं वो है moon and star moon and star moon and star moon and star okay now look at the next page 66 work page exercise A here are some other things we can see in the sky write the names and color the pictures number first a kite an aeroplane a bird a helicopter ठीक है यहां पे आपको picture दी है number first जो है यह किस चीजे की picture है a kite an aeroplane an aeroplane a bird a helicopter which one yes an aeroplane तो आप लो यहां पे aeroplane का spelling right करे और इसको color करे right next है next है a kite a bird and the last one is a helicopter ठीक है उपर से उपर चॉइस में options में आप लोग को names दी है वहां से आप लोग names write करे और इन चारो object को आप लोगो ने color करना है ठीक है exercise b fill in the blanks the sky is high dash the earth ठीक है sky जो है जमीन की उपर क्या है above है below है क्या है the sky is high above the earth the sky is high above the earth the sky is high above the earth okay it is dash at night night को होता है है bright होता है sun या dark होता है it is dark at night it is dark at night we can see the dash and dash only at night we can see the stars and moon only at night we can see the stars and moon only at night okay this is the activity draw a picture of the sky and what can you see in it social study social study की जो drawing activity notebook का जो हमने बताया था उसी में आप लोगों ने sky का picture बनाना है और उपर sky में जो जो चीजे day time होती है वो आप लोगों ने उस पे ड्रॉ करना है और उसको color करना है ठीक है तंक यू